मतस्य प्रान के तेरवे धैमे पित्र वंश वर्नत तता सदी के विर्तान परसंग में देवी के एकसो आठ नामों का विबरन मनों न पूछा भगवन अम मैं पित्रों के उत्तम वंश का वर्नत सुनना चाता हूँ उसमें भी विशेश रोप से ये जानने की अबिलाशा है कि सूर्य और चंद्रमा शरात के देवता कैसी होगे मतस्य वगवान जी कहने लिगे राजरिशी बड़े अनंद की बात है अब मैं तुमसे पित्रों के श्रेश्ट वंश का वर्नत का रहा हूँ सुनो सर्ग में पित्रों के साथ गन हैं उनमें तीन मूर्ती रहित हैं और चार मूर्ती मान हैं ये सब के सब अमित जस्वी हैं अमूर्त पित्र गन वेराज नामक प्रजापती की संतान हैं इसलिए वेराज नाम से परसिद्ध हैं, देवगान उनकी पूजा करते हैं, ये सभी सनात्र लोगों को प्राप्त करने के पश्चाद योग मार्ग से चिउत हो जाती हैं। तथा ब्रह्मा के दिन के अंत में पुना ब्रह्मवादी रूप में पन होती हैं, उस समय में पूर जनम की समर्थी हो जाने से पुना सरवत्तम सांखी योग का आशरे लेकर योग अभ्यास द्वारा आवागमन के चिकर से मुक्त करने वाली सिध्धी प्राप्त कर लेती इन उप्युक्त पित्रों की मानसी कन्या मेना हिमवान की पत्री मानेगी है। मेनाक उनका पुत्र है, क्रोंच उनसे भी पहले बेदा हुआ था, इसी क्रोंच के नाम पर घृच से परिवेश्टी चतुर टीप, क्रोंच टीप नाम से विख्या थे। तद पस्चात मेना ने उमा एक पर्ना और पर्ना नाम की तीन कन्याओं को जन्म दिया, जो सब की सब योग अभ्यास में निरत, कठोर वरत में तद पर, तथा लोक में सर उश्रिष तपस्वनी थी। हिम्वान ने इन में से एक कन्या रुद्र को, एक सित को और एक जगिश्य को परदान कर दी। रिश्यों ने पूछा सोजी, पूर काल में दक्ष पुत्री सती ने अपने शीर को अपने आपी क्यों जला डाला। तथा पुना उसी प्रकार का शीर धारन करके वे भूतल पर हिम्वान की कन्यारक के रूप में कैसे प्रगट हुई। उससे ब्रह्मा के पुत्र दक्ष ने लोक जन्नी सती को जो उनी की पुत्री थी, कौन सी ऐसी बात कह दी थी, जिससे वे सियम ही जल मरी। ये सबी बाते हमें विस्तार पुरग बताईए, तो सोजे कहते हैं रिशियो, प्राचीन काल में दक्ष ने एक विशाली एग्यकान स्थान किया था, उसे परचोर धनडाशी दक्षना के रूप में बाटी गई थी, तथा सभी देवता अपना अपना भाग ग्रहन करने के लिए आमंत्रित किये थे, प्रन्तु देश्वा शिवजी को निमंत्र नहीं भीजा गया था, तब अपने पती का भाग न देखकर सती ने पिता दक्ष से पूछा पिता जी, आपने इस विशाली एग्यक्यमें आपने मेरे पती देव को क्यो नहीं आमंत्रित किया, तब द अंगल भागी है, इस कारण में यग्यों में भाग पाने के लिए अयोग्य है, ये सुनकर सती क्रोज से तम तमाव थी और बोली तात, अब मैं तुमारे पापी शीर से उत्पन हुई, अपनी देखा पर त्याग कर दूँगी, तुम दस पित्रों के एक मात्र पुत्र होग और शत्री योनी में जनम लेने पर अश्य में यग्य के अफसर पर रुद्दर द्वारा तमारा विनाश हो जाएगा, ऐसा कहकर सती ने योगबल का आश्रे लिया, और सता शीर से प्रकट हुए तेज से अपने शीर को जलाना प्रारंब कर दिया, तब देवता, असुर और किन्रों के साथ गंधरो एम गोहगान, अरे ये क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है, इस परकार हो हला मचाने लगे, ये देखकर दक्षवी दुखी होकर सती के निकटगे और परनाम करके बोले देवी, तुम इस जगत की जन्नी तथा जगत को सभाग्य परदान करने वाली देवता हो, तुम मुझ पर अंग्रे करने की कामना से ही मेरी पुत्री होकर अवतीर नहीं हो, धर्मग्ये, इस निखिल ब्रहमांड में समस्चराचर वस्तों में कुछ भी तुम से रहित नहीं है, अर्थात सब में तुमारी सत्ता व्याप्त है, मुझ पर क्रिपा करो, इस अवसर पर तुम्हें मेरा पर चाग नहीं करना चाहिए, दक्ष के इस प्रकार प्रात्रा करने पर देवी ने कहा, दक्ष, मैंने जिस कारे का अरंभ कर दिया है, उसे तो निसंदे अवश्य पून करूंगी, किन्दु तरिशूल धारे शिवजी द्वारा यग्यवे ध्व रहोने पर भी प्रजापती हो जाओगी, उसमें मेरे अंच से तुम्हें साथ कन्याय उत्पन होंगी, तथा मेरे समीब तवस्या करते हैं तुम्हें उत्तम योग की प्राप्ती हो जाएगी, ऐसा कहे जाने पर दक्ष ने पूछा, पाप रही देवी, इस कारे के निमत मु समस्त प्राणियों में सब और सर्दा मेरा ही दर्शन करना चाहिए, क्योंकि संपुरन लोकों में जो कुछ पदार्थ हैं में सम मुझसे रहित नहीं हैं, अथाज सभी पदार्थ हैं मेरी सक्ता विद्यमान हैं, तथापी सिद्धी की कामना वाले अत्वा एशर, और द्वारा जिन जिन तीर स्थानों में मेरा दर्शन और समरश्ट करना चाहिए, उनका मैं ये थात रूप से वर्नन कर रही हूँ, मैं वारा नसी में विशालाक्षी, नमिश्यरन में लिंगधार्नी, परियाग में लडिता देवी, गंदमाधन परवत पर कामाक्षी, मा परवत वन में मद उटकटा, अस्तनापूर में जियनती, कान्य कोबज में गोरी, मले परवत पर रमभा, एक कामरक भूनेशर तीथ में कीर्तिमती, विश्वेशर में विश्वा, पुषकर में पुरुहुता, केदार तीथ में मार्कदाहिनी, हिमवान के प्रिष्ट भाग में नंदा, गोकर्न तीथ में बद्र करनिका, स्थानेश्वर में भुवानी, बिलु तीथ में बिल पत्रिका, श्रीशैल पर माधवी, बद्रेश्वर तीथ में बद्रा, वराशैल पर जिया, कमलाले तीथ में कमला, रुद्र कोटी में रुद्रानी, कालंजर गिरी पर का मरकोट में मुक्टेश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष में बद्र सुंदरी, विपुल में विपुला, मल्याचल पर कल्यानी, कोटी तीर्थ में कोटवी, माधवन में सुगंदा, कोद़ाश्रम में तीसंद्या, गंगादवार हरीदवार में रतिप्रिया, शीवकुंड तीर्थ में शिवानन्दा, देव का पंजाबी, पंजाब की देवनदी, कितत पर नंदनी, द्वारकापुरी में रुक्मनी, और विंदावन में राधा हूं। में मत्रापुरी में देवकी, पाताल में परमेश्वरी, चित्रकोट में सीता, विंद्य परवत पर विंद्य वासनी, सहस्ताद्री परव एक वीरा, हरिश्चंद्र तीर्थ में चंद्रिका, राम तीर्थ में रमना, जमना में मिरिगावती, कोलापुर में महालच्वी, विन प्रभासमे पुष्क्रावती सर्ष्ती में देव माता समुध्ञतडवर्ती महाले तीत में महाभागाई प्योशनी पैन गंगा में पिंगलेश्वरी, कृच्छो तीथ में सिहिका, कार्तिके में यससकरी, उत्पला वर्तक में लोला, शोन मंगल में सुबद्रा, सिद्धपुर में लच्छी माता, भरत आश्रम में अंगना, जलंदर परवत पर विश्य मुखी, किसकंदा परवत अत्तारा, देवदारुवन में पुष्टी, काश्मीर मंडप में मेधा, हिमगिरी पर भिमा देवी, विश्वेशर में कमाल मोचन में शुद्धी, काया वरोहन में माता, शंखोद्वार में ध्वनी, पिंडारक शेत्र में ध्रिती, चंद्रभागा चिनाव में काला, अच्छोद में शिवकार्णी, वेना में अम्रता, बद्री तीर्थ में उर्वशी, उत्तरकुरो में ओष्टी, में वंधनाय, मुक्ट में शथ्यवाद्णी, अश्वत्वात्यित के वन धुनिया, क्उछेववन्णाल्य में निधी, वेदवद्द में अगायत्री, शीवसणुनिधी में पार्वती, देवलोक में इंद्रानी, ब्रह्मा के मुखों में सरुcopare, काया मुक्ष्टी, सूर इस परकार मैंने अपने 108 श्रेष्ट नामों का वर्णन कर दिया इसी के साथ 108 तीर्टों का वी नामों लेख हो गया जो मनुश्य मेरे इन नामों का समरन करेगा अथवा दूसरे के मुख से श्रमन मात्र कर लेगा वे अपने निखिल पापों से मुक्थ हो जाएगा इसी परकार जो मनुश्य इन उप्योप तीर्थों में शनάν करे मेरा दर्शन करेगा वैसमस्त पापों से मुक्त होकर कल परियंट शीपूर में निवास करेगा तथा जो मानव इन तीर्थों में मेरे इस परम अंतिम समय का समरन करेगा वेरे भ्रमांड का भेधन करके शंकर जी के परमपाज शीव लोग को प्राप्त हो जाएगा जो मनुश्य तृत्या अथवा अश्टमी तिथी के दिन शीव जीव जी के सन्निकर जाकर मेरे इन एक सो आठ नमों का पाठ करके उन्हें सुनाएगा वे बहुत से पुत्रों वाला हो जाएगा जो विद्वान गौदान श्राददान अथा प्रतिदिन देवर्चन के समय इन नामों का पाठ करेगा वे पर भ्रह्मपद को प्राप्त हो जाएगा इस परकार की बाते कहती हुई सती ने दक्ष के उस यब्ग्य मंडप में अपने आप ही अपने शीर को जिला कर भसम कर दिया पुणा ये थोक्त समय आने पर ब्रह्मा के पुत्र दक्ष परचेताओं के पुत्र रोप में उत्पन हुए तदा सती देवी शीवजी के अर्धांग में बिराजमान होने वाली पार्ति रोप से मैना के घर्व से प्रादर भोत हुई जो भक्ती अर्थात भोग और मुक्ती रूप फाल पर दान करने वाली है इनी पुरवक्त 108 नामों का जब करने से अरंधती ने सरवत्तम योग सिध्धी प्राप्त की राजरिशी पुरुरवाल लोक में अजे होगे याति ने पुत्र लाव किया और भ्रिगुन अंदर को धन संपती की प्राप्त हुई इसी परकार अन्यायन बहुत से देवता देट्य भामन शक्ति वैश्य और शुद्रों ने भी इन नामों के जब से मनवांचित सिध्या प्राप्त की जहां ये नामामली दिक कर रखी ज होती है वहां कभी शोक और दुर्गति का परवेश नहीं हो